Hello friends, welcome to our new video of Indiabulls Housing Finance. तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया है कि मैं ऐसे शेयर्स आप लोगों तक लाने की कोशिश करूंगा जो शेयर आपको ये जो फिलहाल गिरावट चल रही है, ये गिरावट ख़त्म होने के बाद काफ़ी अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। तो उनमें से ये अनदर स्टॉक है friends, Indiabulls Housing Finance. अगर आप देखोगे वन ईयर का चार्ट तो ऑलमोस्ट थ्री हंड्रेड एंड थर्टीन रुपीज़ से ये शेयर गिर के वन हंड्रेड एंड सिक्सटीन रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है। रिसेंटली इसने एक सौ पाँच रुपये का लो भी बनाया था और अभी ये ट्रेड कर रहा है वन हंड्रेड एंड सिक्सटीन पे। तो फ्रेंड्स, कुछ मंथ्स पहले ही हमने काफ़ी अच्छा जो है मुनाफा इस पर्टिकुलर शेयर में कमाया था। किस तरीके से मैं यहाँ पे बोलता हूँ आप लोगों को, नियर बाय टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास हमने ये शेयर जो है बाय किया था और हम कंसिडर कर रहे थे कि हमें ऑलमोस्ट टू हंड्रेड एंड एटी तक के टारगेट्स जो है देखने को मिलेंगे, लेकिन हमने काफ़ी इंप्रेसिव टारगेट जो है अचीव करे थे उस टाइम पे। आप देख सकते हो यहाँ से लेके ऑलमोस्ट थ्री हंड्रेड क्रॉस कर दिया था इस शेयर ने। काफ़ी अच्छे रिटर्न्स भी मिले थे हमारे व्यूअर्स को। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो मैं बार-बार बोलता हूँ कि Indiabulls Housing Finance में जब भी गिरावट आती है तो एक अच्छा बाइंग अपॉर्चुनिटी बनता है। तो हमें ऑब्जर्व करना चाहिए कि ये शेयर कहाँ तक गिरता है। रही इसके फाइनेंशियल्स की बात, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी इंप्रेसिव फाइनेंशियल्स है इसके। आप देख सकते हो वन थाउजेंड टू हंड्रेड एंड फिफ्टी एट करोड़ से इनका जर्नी, जर्नी जो है स्टार्ट हुआ था नेट इनकम का, और टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में भी जिस टाइम पे जो है रियल इस्टेट बिजनेस इतना अच्छा नहीं कर रहा था, उस टाइम पे भी वन थाउजेंड वन हंड्रेड एंड सेवेंटी एट करोड़ तक का जो है मुनाफा, सॉरी, नेट इनकम इस कंपनी ने जो है जनरेट किया है। तो देख सकते हो आप नेट इनकम काफ़ी इंप्रेसिव है। यहाँ पे सिर्फ रिसेंटली जो गिरावट देखने को मिली उसमें बहुत बड़ा हाथ SHARE HOLDING PATTERN का भी है। क्यों मैं बताता हूँ आप लोगों को, यहाँ पे ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्सटी नाइन से लेके सीधा नाइन पॉइंट सेवेंटी टू पे जो है, जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो रिड्यूस हुई थी, क्योंकि वन ऑफ द प्रमोटर ने जो है उनके जो शेयर्स थे वो बेच दिए एक बल्क डील में, तो उसके वजह से काफ़ी निगेटिव सेंटिमेंट्स बने थे। उसके बाद सेबी ने कुछ इंक्वायरी भी करी थी Indiabulls Housing Finance की, लेकिन उसमें कुछ भी नहीं मिला, उनको सब कुछ क्रिस्प एंड क्लियर लगा Indiabulls Housing Finance में। बस कुछ साइट से लेके उनके कंसर्न थे जो उन्होंने करेक्ट करने को बोले थे Indiabulls Housing Finance को, और उन्होंने वो करेक्ट करने के लिए कंफर्मेशन भी दिया था। अपार्ट फ्रॉम दैट कोई इश्यू नहीं था, बस एक नेगेटिव सेंटीमेंट क्रिएट हुआ था। यहाँ पे म्यूचुअल फंड की होल्डिंग्स भी आप देखिए, लगातार म्यूचुअल फंड जो है उनकी होल्डिंग बढ़ा रहा है। अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की अगर हम बात करेंगे तो नाइन पॉइंट नाइन्टी वन पे वो कंसिस्टेंट है, और फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की भी बात करेंगे तो अभी वो रिसेंटली हमें उनकी होल्डिंग्स बढ़ाते हुए दिख रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम फॉरेन इंस्टीट्यूशन सबसे बड़ा जो ग्रुप है जो ये शेयर होल्ड करते हैं वो है रिटेल इन्वेस्टर। यहाँ पे आप देख सकते हो फिफ्टी पॉइंट फोर्टी टू परसेंट जो है रिटेल इन्वेस्टर जो है शेयर्स होल्ड करते हैं। तो SHARE HOLDING PATTERN भी अभी अच्छा और स्टेबल हमें देखने को मिलता है। अपार्ट फ्रॉम दैट डिविडेंड भी काफ़ी अच्छे से प्रोवाइड करती है ये कंपनी, देख सकते हो आप ऑलमोस्ट सिक्स रुपी का लो और हमें हाई दिखता है टेन रुपीज़ का। रिसेंटली ट्वेंटी ट्वेंटी वन में इन्होंने नाइन रुपीज़ का डिविडेंड जो है अनाउंस किया था, तो काफ़ी इंप्रेसिव डिविडेंड्स भी है। तो ओवरऑल जो है हमें ये शेयर काफ़ी अच्छा दिखता है। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करेंगे तो एक सौ बाईस से लेके गिर के एक सौ बारह तक गया था और क्लोज हुआ एक सौ सोलह तक। तो जहाँ पे भी इसको एक बाइंग पोजीशन बनाने का चांस मिलता है फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छी डील हो सकती है। मैं यहाँ पे खुद पर्सनली भी ये शेयर होल्ड करता हूँ और मैं टारगेट कर रहा हूँ कि अगर ये शेयर हंड्रेड रुपीज़ के नीचे जो है गिरता है तो मैं फिर से मेरी जो पोजीशन है उसको स्क्वायर ऑफ करने की कोशिश करूँगा। एक समय पे अगर आप देखोगे फ्रेंड्स चौदह सौ रुपये पे ट्रेड कर रहा था ये शेयर, तो क्या ये फिर से इन लेवल को टच कर सकता है? डेफिनेटली इन लेवल को ये टच कर सकता है, लेकिन इस शेयर को उस तरीके के जो रिजल्ट्स है वो भी देने पड़ेंगे, तब जाके टच कर सकता है। तो फाइनेंशियल टू थाउजेंड एटीन में जो है इन्होंने काफ़ी अच्छे जो है, अ, प्राइजेस टच करे थे। तो अगर आप टू थाउजेंड एटीन की बात करोगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देखिए टू थाउजेंड एटीन नाइनटीन तो three thousand eight hundred and ninety five crore का जो है नेट इनकम था और फाइनेंशियल ईयर टू थाउजेंड नाइनटीन में फोर थाउजेंड एंड नाइन्टी करोड़ का। तो काफ़ी इंप्रेसिव नेट इनकम थे, तो एक्सपेक्टेड था कि उस टाइम पे काफ़ी अच्छे जो है प्राइजेस टच हुए। तो अगर फिर से अगर Indiabulls Housing Finance उस लेवल के जो है बिजनेस करता है तो डेफिनेटली प्राइजेस भी टच होती हुई दिख सकती है हमें पुरानी। और यहाँ पे अगर हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है क्या, तो yes, after a lull NBFCs looking to set up funding for real estate sector. अभी रियल एस्टेट सेक्टर के फ-, को फंड करने के लिए जो है N B F Cs are looking. तो क्यों ऐसा कर रहे हैं वो? क्योंकि अभी अब हम सबको पता है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रांग डिमांड जो है रियल एस्टेट में बढ़ चुकी है। सारे जो पैंडमिक की सिचुएशन थी वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी है। अभी लोग बैक टू सिटीज़ आ रहे हैं। अभी रियल एस्टेट में भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड बढ़ी है। हमें रिसेंटली ही ये सुनने को भी मिला है, हमने कुछ अपडेट्स भी देखे थे, जैसे ग्रासिम से हमें रिलेटेड हमने अपडेट देखा था कि पेंट इंडस्ट्रीज भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म कर सकती है आने वाले कुछ सालों में, क्योंकि रियल एस्टेट की डिमांड बढ़ रही है। और उसी को कंसिडर करते हुए अभी रियल एस्टेट को जो है फंड मिलने के बहुत ज़्यादा जो है पॉसिबिलिटीज़ है काफ़ी अच्छे से। तो इस सारी चीज़ों को अगर हम कंसिडर करेंगे तो definitely Indiabulls Housing Finance को जो है यहाँ पे थोड़ा बहुत बूस्ट मिल सकता है। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा था। Thank you for watching this video and please don't forget to subscribe our channel and hit the bell icon.